आज मैं लेके आई हूँ गोल आकार में थालपोश डिज़ाइन। आप इसे आसानी से बनाकर तैयार कर सकते हैं। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए बनाना शुरू करते हैं। वाइट कलर की ऊन लिया मैंने, तीन प्लाई की ऊन है। ये थ्री पॉइंट फाइव एम एम का मैंने क्रोशिया लिया है। शुरू में चेन बनाकर तैयार कर लेंगे। एक, दो, तीन, चार, चार चेन बनाएंगे। क्रोशिया को हम फर्स्ट वाले चेन से निकालेंगे, स्लिप स्टिच बनाएंगे, जोड़ देंगे। इसके बाद तीन चेन बनेगी, एक, दो, तीन। क्रोशिया को हम यहाँ से बीच से निकालेंगे, जो होल दिखाई दे रहा है। डबल क्रोशिया बनाएंगे। तीन चेन का यहाँ पे हमारा एक डबल क्रोशिया बन गया, दो बार बना लिया। तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। टोटल हमें बारह बार बनाना है डबल क्रोशिया। अब हम यहाँ से निकालेंगे क्रोशिया को, जो हमने शुरू में तीन चेन बनाई है। स्लिप स्टिच बनाएंगे, जोड़ देंगे। पहला राउंड बनाते हुए पूरा कर लिया है। अब हम दूसरा राउंड शुरू करेंगे। शुरू में चेन, एक, दो, तीन। क्रोशिया को हम इसी जगह निकालेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसके बाद हम आगे वाली स्टिच में निकालेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक ही जगह से दो दो बार बनाते हुए जाएंगे। ऐसे ही बनाते हुए पूरा कर लेंगे दूसरा राउंड। दूसरा राउंड बनाते हुए लास्ट में आ गए हैं। अब हम क्रोशिया को यहाँ से निकालेंगे, स्लिप स्टिच बनाएंगे, जोड़ देंगे। नीचे वाले में मैंने बारह बार बनाया डबल क्रोशिया, ऊपर वाले में मैंने चौबीस बार बनाया। अब हम शुरू में बनाएंगे तीन चेन, तीसरा राउंड शुरू करेंगे। एक, दो, तीन। क्रोशिया को हम इसी जगह निकालेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक ही जगह से हमें दो बार बनाना है। इसके बाद दो चेन बनेगी, एक, दो। यहाँ से हम दो स्टिच स्किप कर देंगे, यहाँ पे निकालेंगे क्रोशिया को, डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक ही जगह से बनाएंगे दो बार। इसके बाद दो चेन, फिर से हम दो स्टिच स्किप कर देंगे, फर्स्ट और सेकंड, यहाँ पे निकालेंगे। ऐसे ही बनाते हुए जाएंगे तीसरा राउंड, ऐसे ही बनाते हुए पूरा कर लेंगे।
देखिए सेम स्टिच में बनाया मैंने दो बार डबल क्रोशिया, फिर दो चेन, फिर दो डबल क्रोशिया, दो चेन, डबल क्रोशिया। देखिए तीसरा राउंड बनाते हुए लास्ट में आ गए हैं। अब हम क्रोशिया को यहाँ से निकालेंगे, स्लिप स्टिच बनाएंगे, जोड़ देंगे। चौथा राउंड शुरू करेंगे। शुरू में तीन चेन, एक दो तीन, तीन चेन का ये एक डबल क्रोशिया बन गया। क्रोशिया को हम इसी जगह निकालेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब हम इस चेन में बनाएंगे, इसके बाद दो चेन बनेगी। अब हम यहाँ पे निकालेंगे क्रोशिया को, जो नीचे बनाया डबल क्रोशिया इसी के ऊपर बनाएंगे। एक बार फिर से बनाएंगे। अब हम इस चेन में बनाएंगे, इसके बाद दो चेन बनेगी, फिर से डबल क्रोशिया। अब हमारी कलियां बनती हुई जाएगी। देखिए फोर्थ राउंड बनाते हुए लास्ट में आ गए हैं। अब हम क्रोशिया को यहाँ से निकालेंगे, स्लिप स्टिच बनाएंगे, जोड़ देंगे। अब हम फिफ्थ राउंड शुरू करेंगे। शुरू में बनेगी चेन, एक दो तीन, तीन चेन का एक डबल क्रोशिया बन गया। क्रोशिया को हम आगे वाले स्टिच में निकालेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर से बनाएंगे डबल क्रोशिया। इसके बाद हमारा इस चेन में बनेगा एक डबल क्रोशिया। अब बनाएंगे दो चेन, एक दो। अब हम यहाँ बनाएंगे जो हमने नीचे बनाया डबल क्रोशिया इसी के ऊपर बना लेंगे, एक दो तीन। इसके बाद इस चेन में बनाएंगे। अब दो चेन बनेगी, एक दो। देखिए ऐसे बनाते हुए जाएंगे हम फिफ्थ राउंड, ऐसे बनाते हुए पूरा कर लेंगे। यहाँ पे हमारा दो डबल क्रोशिया बना है, फिर इसके बाद तीन डबल क्रोशिया, इसके ऊपर हमने चार बार बनाया डबल क्रोशिया। आगे वाले राउंड में पांच बार बनेगा, बीच में दो दो चेन बनती हुई जाएगी। ऐसे ही हमारा एक एक डबल क्रोशिया यहाँ पे बनता हुआ जाएगा चेन में, ऐसी कली बढ़ती हुई जाएगी। आगे पूरा करके दिखाती हूँ, आगे सेम ऐसा ही बनेगा।
देखिए यहाँ से बनाते हुए यहाँ तक मैंने तेरह राउंड कंप्लीट किए हैं। अब हम क्रोशिया को यहाँ से निकालेंगे, लास्ट में आ गए हैं, स्लिप स्टिच बनाएंगे, जोड़ देंगे। अब हम चौदहवां राउंड शुरू करेंगे। शुरू में तीन चेन, एक दो तीन, तीन चेन का यहाँ पे हमारा एक डबल क्रोशिया बन गया। बीच में एक चेन बनाएंगे, क्रोशिया को हम इसी जगह निकालेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे, वी स्टिच बनाएंगे। यहाँ से हम दो स्टिच स्किप कर देंगे, आगे वाले स्टिच में से निकालेंगे क्रोशिया को, डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसके बाद एक चेन बनेगी, सेम स्टिच में निकालेंगे क्रोशिया को, डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब हम यहाँ से दो स्टिच छोड़ देंगे, यहाँ पे निकालेंगे क्रोशिया को, डबल क्रोशिया बनाएंगे, बीच में एक चेन बनेगी। देखिए ऐसे बनाते हुए चले जाएंगे फोर्टीन राउंड, ऐसे बनाते हुए पूरा कर लेंगे, पूरा करके दिखाते। देखिए फोर्टीन राउंड मैंने वी स्टिच बनाते हुए पूरा कर लिया है, लास्ट में आ गए हैं। अब हम क्रोशिया को यहाँ से निकालेंगे, स्लिप स्टिच बनाएंगे, जोड़ देंगे। अब हम इसका बॉर्डर बनाएंगे। शुरू में बनाएंगे चेन, एक दो तीन, क्रोशिया को हम इसी जगह निकाल लेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे, दो बार बना लिया, तीन चार पाँच छः, छः बार बना लेंगे डबल क्रोशिया। अब हम धागे में से निकालेंगे क्रोशिया को, जो हमने यहाँ पे शुरू में बनाया है, यहाँ से डालेंगे क्रोशिया को, धागे को खींच लेंगे। देखिए ये हमारी पॉपकॉर्न स्टिच बन गई। अब हम इसको बंद कर देंगे स्टिच को यहाँ से। इसके बाद तीन चेन बनेगी, एक दो तीन, क्रोशिया को हम इसी जगह निकालेंगे, सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। इसके बाद तीन चेन, एक दो तीन, फिर से निकालेंगे हम इसी जगह, सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, एक बार और बनाएंगे, एक दो तीन, इसी जगह निकालेंगे हम क्रोशिया को, सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। अब हम यहाँ पे निकालेंगे जो हमने वी स्टिच बनाई है, स्लिप स्टिच बना देंगे।
एक बार फिर से बनाएंगे स्लिप स्टिच। अब तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन। क्रोशिया को हम इसी जगह निकालेंगे, डबल क्रोशिया बनाएंगे। दो बार बना लिया, तीन चार पाँच छः, छः बार बना लेंगे डबल क्रोशिया। अब हम धागे में से निकाल लेंगे क्रोशिया को। जो फर्स्ट वाली स्टिच है यहाँ से निकालेंगे, धागे को खींच लेंगे, पॉपकॉर्न स्टिच बनाएंगे। इसके बाद तीन चेन, एक दो तीन। क्रोशिया को हम इसी जगह निकालेंगे, सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन। एक बार और बनाएंगे, एक दो तीन। सेम स्टिच में निकालेंगे सिंगल क्रोशिया। अब हम यहाँ से निकालेंगे, स्लिप स्टिच बनाएंगे। इसके बाद हम आगे वाली स्टिच में निकालेंगे स्लिप स्टिच। इसके बाद तीन चेन, एक दो तीन। देखिए ऐसे ही बनाते हुए चले जाएंगे हम। ऐसे बनाते हुए आखिरी राउंड पूरा कर लेंगे। पूरा करके दिखाते। देखिए थालपोश डिज़ाइन बनाते हुए पूरा कर लिया मैंने। यहाँ से बनाते हुए चौदह राउंड के बाद हमारा बॉर्डर बना है। आप चाहो तो इससे थोड़ा बड़ा भी बना सकते हैं, यहाँ से राउंड बढ़ा सकते हैं। Thank you दोस्तों, वीडियो को पूरी देखने के लिए। अब मिलते हैं एक और वीडियो के साथ।